नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। लखीमपुर खीरी जिले में उस वक्त कोहराम मच गया जब एक अज्ञात वाहन ने बाइक को टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि दोनों बाइक सवार युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने आनन फानन में एम्बुलेंस की सहायता से दोनों युवकों को सीएसएससी भेज दिया, जहां पर उनकी हालत गंभीर बताई जा रही। दरअसल ये घटना लखीमपुर खीरी जिले के कोतवाली पलिया के पलिया निघासन रोड के मलनिया के पास की बताई जा रही है, जहां पर तहसील पलिया के ग्राम इटैया निवासी पप्पू पाल और रामपाल अपनी बाइक से किसी काम से नौगवा जा रहे थे कि तभी एक अज्ञात वाहन ने बाइक को पीछे से टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि दोनों बाइक सवार युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे की जानकारी मिलते ही मौके पर भारी भीड़ जमा हो गई। वहीं ग्रामीणों द्वारा पुलिस को सूचना देने पर आनन फानन में मौके पर पहुंची पुलिस ने ग्रामीणों की सहायता से 108 एम्बुलेंस के द्वारा दोनों युवकों को पलिया के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेज दिया, जहां पर उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। वहीं घटना की जानकारी मिलते ही परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। BCN NEWS के लिए लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट। मथुरा बरसाना नंदगांव रोड पर एक्सीडेंट में दो की मौत, कई घायल। रविवार को बरसाना नंदगांव रोड पर स्कॉर्पियो और मैक्स गाड़ी में आमने सामने की जबरदस्त भिड़ंत हो गई, जिसमें दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। एक मोटरसाइकिल भी चपेट में आ गई। एक्सीडेंट होते ही चारों तरफ अफरा तफरी मच गई। घायलों की चीख पुकार सुनकर आसपास के लोग दौड़कर आए, पुलिस को सूचना दी गई। वहीं स्थानीय लोगों ने घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भिजवाया। मरने वाले लोगों में कन्हैया और पोहब सिंह निवासी नीमगांव गोवर्धन बताए जा रहे हैं। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मृतकों को पोस्टमार्टम के लिए तथा घायलों को इलाज के लिए हॉस्पिटल भेजा है। बताया जा रहा है कि स्कॉर्पियो सवार लोग शेरगढ़ में किसी रिश्तेदार में गमी में से वापस लौट रहे थे, तभी सामने से आते हुए मैक्स से गाड़ी की भिड़ंत हो गई, जिसमें लगभग आधा दर्जन लोग घायल हो गए। दोनों गाड़ियों में कुल मिलाकर करीब दो दर्जन से अधिक सवारियां थी, जिनमें से लगभग एक दर्जन लोग घायल बताए जा रहे हैं। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मृतकों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया था तथा आगे की कार्रवाई में जुट गई। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि भिड़ंत इतनी जबरदस्त थी कि स्कॉर्पियो के आगे से परछक के उड़ गई। वहीं मैक्स गाड़ी की भी हालत जर्जर हो गई।
ये नंदगाम बरसाना रोड पे इधर बरसाना की तरफ से स्कॉर्पियो गाड़ी आ रही थी और इधर नंदगाम की तरफ से एक पिकअप गाड़ी आ रही थी जो शेरगढ़ से गमी से आ रही थी, जैसा बताते हैं लोग यहाँ पे। तो जैसे ही एक मोटरसाइकिल वाले ने नंदगाम में सूचना दी तो हम रंगीली चौक के पास बैठे थे कुछ लोग, तो वहाँ से तुरंत भाग के यहाँ घटना स्थल पे आए और यहाँ पे दो लोगों की मृत्यु हो चुकी है और करीब दर्जन लोग दर्जन लोग घायल हैं। किसी का पैर टूटा है, किसी का वो हाथ टूटा है और बहुत ही ज़्यादा भयानक एक्सीडेंट हुआ है ये यहाँ पे।
ये आज करीब साढ़े पाँच बजे स्कॉर्पियो बोलेरो मैक्स में आपस में टक्कर हुई है और एक मोटरसाइकिल भी उसमें साथ में टकराई है, जिसमें लगी लगभग तेईस चौबीस लोग घायल हुए हैं। इनमें से दो लोगों की मृत्यु हो चुकी है, शेष लोगों का उपचार अस्पताल में किया जा रहा है।
बीसीएन न्यूज के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट। जनपद हमीरपुर सरीला कस्बा के राष्ट्रीय बालिका दिवस पर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में गर्ल चाइल्ड डे पर एक गोष्ठी का आयोजन हुआ। राष्ट्रीय बालिका दिवस के मौके पर सामुदायिक स्वास्थ्य के केंद्र में चार नवजात शिशुओं को शाल उड़ाकर सम्मानित किया गया, जिसमें कविता धगवा, रामप्यारी ओडेरा, राजकुमारी टाई की नवजात शिशुओं को उप जिलाधिकारी सरीला जुबेर बेग ने शॉल उड़ाकर सम्मानित किया गया। एसडीएम जुबेर ने कहा कि बेटा बेटी एक समान है, जिसको संबोधित करते हुए उप जिलाधिकारी ने कहा कि बेटा और बेटी में भेद नहीं होना चाहिए। आज हर क्षेत्र में बेटियां किसी से कम नहीं है। बेटियों के हित में अनेक योजनाएं चलाई जा रही है। प्रशासनिक सेवाओं तक बेहतर प्रदर्शन कर रही है बेटियां। भरत कुमार इंटर कॉलेज की छात्राओं द्वारा स्वागत गीत, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर गीत प्रस्तुत किए गए। इस मौके पर प्रभारी चिकित्सा अधिकारी doctor R P Verma, doctor Kamlendra Singh, स्वास्थ्य शिक्षा अधिकारी प्रेमचंद्र, सीडीपीओ गीता विश्वकर्मा, लेखा प्रबंधक Majeed Ahmad, NM staff nurse Asha, anganwadi कार्यकर्ती मौजूद रहे।
दिवस पे, राष्ट्रीय बालिका दिवस पे हमने ब्लॉक स्तर पर यह कार्यक्रम रखा था। इसको गोष्ठी का रूप दिया गया था, जिस भी रूप में ये हो गया, लेकिन ठीक ठाक हुआ। इसमें हमें ये उद्देश्य था कि हमारी जो एएनएम बहन जी हैं, आशाएं हैं, हमारे जो वर्कर हैं, बेसिक हेल्थ वर्कर हैं, जो ग्रामीण रूट पे हैं, उनको ये संदेश दिया गया कि आप पब्लिक के बीच में, जनता के बीच में, समाज के बीच में एक जागरूकता पैदा करें, जिससे कन्या भ्रूण हत्या ना हो और बालिका हमारे देश की समृद्ध बने, सशक्त बने। उस उद्देश्य से ये जागरूकता कार्यक्रम किया गया।
जय श्री राम के नारे पर भड़की पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की हालत पर योगी के मंत्री ने कहा कि यह देश राम कृष्ण का है। ममता बनर्जी की खटिया खड़ी हो गई है। पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी सरकार बनने जा रही है। यह ममता की बौखलाहट है। संपन्न यूपी स्थापना दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे प्रदेश के ऊर्जा राज्य मंत्री रमाशंकर सिंह ने कहा कि यह देश भगवान राम कृष्ण का है। तमाम लोगों के नाम के साथ रामकृष्ण लगा हुआ है। ममता का आचरण यह साबित करता है कि वह बौखलाहट यह साबित करती है कि उनकी खटिया चुनाव के पहले ही खड़ी हो गई है। होने वाले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सरकार बनने जा रही है। यूपी स्थापना दिवस पर विभिन्न विभागों के लाभार्थियों को चेक, आवास के साथ ही बालिकाओं को साइकिल तो दिव्यांगजनों में ट्राईसाइकिल का वितरण किया गया।
यूपी दिवस का आयोजन पूरे प्रदेश में हुआ है माननीय मुख्यमंत्री की प्रेरणा से, और जब से माननीय योगी आदित्यनाथ की सरकार बनी है, यूपी दिवस के रूप में हम लोग मना रहे हैं और उसमें सरकार की जो योजनाएँ हैं, हम योजनाएँ, सरकार का जो काम है, सरकार ने पौने चार साल में क्या किया है, उसके बारे में विस्तृत हम लोगों ने मंच के माध्यम से रखा भी है। और वास्तव में पौने चार साल के अंदर योगी आदित्यनाथ की सरकार ने जो ऐतिहासिक उत्तर प्रदेश में बदलाव लाई है, किसी से छिपा नहीं है। चाहे विद्युत के क्षेत्र में हो, चाहे सड़क के क्षेत्र में हो, चाहे किसानों की बात हो, चाहे मजदूरों की बात हो, सरकार ने पौने चार साल के अंदर उत्तर प्रदेश में जो पंद्रह सालों में कोई नहीं किया, वह उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार ने कर रही है।
BCN news के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। जनपद हापुड़ में राष्ट्रीय भ्रष्टाचार उन्मूलन समिति के पंचायती राज विभाग के प्रदेश सचिव चंद्र किरण कश्यप के नेतृत्व में राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। इस मौके पर चंद्र किरण कश्यप ने बताया कि राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष 24 जनवरी को मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य महिला व बालिका सशक्तिकरण को बढ़ावा देना है। वहीं समिति की जिला अध्यक्षा महिला मातृशक्ति अलका कश्यप ने बताया कि 24 जनवरी को ही भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने भी शपथ ग्रहण की थी। भारत में लड़कियां हर क्षेत्र में अपने हुनर का लोहा मनवा रही है और पुरुषों के कंधे से कंधा मिलाकर विकास में अपना योगदान दे रही है, परंतु अशिक्षा और अंधविश्वास के कारण समाज में लड़कियों के साथ भेदभाव किया जाता है, जिसकी वजह से महिला सशक्तिकरण में बाधा आती है। चंद्रकिरण कश्यप ने कहा कि राष्ट्रीय बालिका दिवस के दिन हमें लड़का लड़की में भेद नहीं करने व समाज के लोगों को लिंग समानता के बारे में जागरूक करने की प्रतिज्ञा लेनी चाहिए।
आज हमारे द्वारा हापुड़ जिले में राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया, जिसमें तीन वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक की बालिकाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, जिसमें हमारे द्वारा छोटे बालिकाओं को कॉपी व पेंसिल बांटकर सम्मानित किया गया। भारत में लड़कियाँ आज हर क्षेत्र में अपने अपने हुनर का लोहा मनवा रही हैं और पुरुषों के कंधे से कंधा मिलाकर विकास में अपना योगदान दे रही हैं, परंतु अशिक्षित और अंधविश्वास के कारण समाज में उनके साथ भेदभाव किया जाता है, जिससे महिला सशक्तिकरण में बाधा उत्पन्न होती है। जय हिंद, जय भारत।
BCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। फिरोजाबाद के थाना शिकोहाबाद क्षेत्र के अंतर्गत नगला सुंदर में जननायक कर्पूरी ठाकुर जी की जयंती पर पिछड़ा वर्ग सम्मेलन का किया गया आयोजन। इस सम्मेलन में कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं कार्यकर्ता बड़े पैमाने पर रहे उपस्थित। इसमें मुख्य अतिथि के रूप में मनोज यादव, प्रदेश अध्यक्ष पिछड़ा वर्ग कार्यक्रम अध्यक्ष दिनेश यादव, निष्ठ अतिथि अमर सिंह, जांगिड़ ओम प्रकाश ठाकुर, प्रदेश उपाध्यक्ष विनोद यादव, शंकर यादव, प्रदेश महासचिव पिछड़ा वर्ग संयोजक संजय सिंह यादव, प्रदेश सचिव पिछड़ा वर्ग निवेदक डॉक्टर अनिल यादव, पिछड़ा वर्ग संदीप तिवारी, नगर अध्यक्ष मुकेश गौड़, योगेश दिवाकर, संगीता पाल, संचालन मुन्ना लाल यादव, राजीव यादव, चंद्रकांत यादव, रामसेवक सुशील और अन्य बड़े पैमाने पर कार्यकर्ता रहे उपस्थित। BCN news के लिए फिरोजाबाद से ब्यूरो रिहान अली की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस पर राष्ट्रीय बाल कल्याण सम्मान समारोह पर पहुँचे कमिश्नर व सांसद। शहर की छात्राओं ने भी भाग लिया। सभी जनपद के राजनेता व आला अधिकारी रहे मौजूद। अध्यक्ष अलीगढ़ कमिश्नर गौरव दयाल, एटा कासगंज राजवीर सिंह मुख्य अतिथि ने दीप प्रज्वलित किया। जिलाधिकारी ने जनपद में है विकास कार्य की जानकारी दी। विकलांग लोगों को ट्राईसाइकिल व ट्राई चेयर वितरित की गई। छात्राओं को पुरस्कृत किया गया। कासगंज के बारह पत्थर मैदान में हुआ कार्यक्रम।
देखिए, आज यूपी का स्थापना दिवस मनाया जा रहा है और मिशन शक्ति के अधीन भी जो कार्यक्रम था उसको भी आज यहाँ मनाया गया और यहाँ माननीय सांसद जी, हमारे माननीय विधायक यहाँ पर उपस्थित थे और यहाँ पर जो बच्चियों द्वारा बहुत ही उत्कृष्ट कार्य किए गए हैं, जो उनके द्वारा अच्छी शिक्षा के बाद जो अच्छे परिणाम दिए गए उनको सम्मानित किया गया और विभिन्न योजनाओं के जो लाभार्थी हैं उनको आज ला, उनका लाभ का वितरण हुआ और जो विभिन्न मुद्दे हैं जो महिलाओं से, बच्चियों से संबंधित जो समस्याएँ हैं उन पर आज चर्चा हुई और एक प्रण लिया गया कि किस तरह से हम लोग आने वाले समय में हम इन समस्याओं का निराकरण करेंगे।
और क्या इनाम दिया गया?
देखिए, ऐसा है कि आज उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस है। सरकार की जितनी भी योजनाएँ हैं उनसे संबंधित सभी अधिकारियों ने और हम लोगों ने प्रकाश डाला है। कुछ स्टॉल लगी हैं हमारी इस चीज़ के लिए और दिव्यांग लोगों के लिए ट्राई साइकिल का दिया गया है। कुछ लोगों को जो हमारी एक जो योजना चल रही थी उनको दस लाख का चेक भी दिया है। और, और भी सर बैंकों से संबंधित काम के निर्देश दिए गए हैं। हमारे जिलाधिकारी महोदय, हमारे कमिश्नर साहब के निर्देशन में बहुत अच्छा काम चल रहा है। और आप देखेंगे स्टाइल में सब चीज़ों को मैं भी जाऊँगा देखने उधर को। ये आज खाली कासगंज में नहीं बल्कि पूरे हर उत्तर प्रदेश के अंदर हर ज़िले के अंदर कार्यक्रम चल रहा है।
BCN news के लिए कासगंज से फहीम अख्तर की रिपोर्ट। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।